दोस्तो स्वागत है आपको आज की हमारे इस वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम Active Styles Technology के बारें बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या हमारे तेजस Fighter एक क्राफ्ट में Active Styles Technology का इस्तिमाल किया जा सकता है या नहीं लेकिन इससे पहले चलिए ये जान लेते हैं कि Active Stealth Technology होती क्या है Active Stealth Technology के बारे में सबसे पहले जिकर हमारे देश में तब हुआ था जब राफेल Fighter A Craft के बारे में ऐसा कहा गया था कि इस Fighter A Craft में Active Stealth का इस्तिमाल किया गया है लेकिन इस बात को लेकर कोई भी Confirmation नहीं थी कि हमारे राफाल A Craft में ये इस टेकनलोजी का इस्तिमाल किया भी क्या है या नहीं आज की इस वीडियो में हम इस टेकनलोजी के बारे में बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या आगे आने वाले हमारे देश के इंडिजनस Fighter A Craft जैसे की AMCA और तेजस माक 2 इस टेकनलोजी का इस्तिमाल कर सकते हैं या नहीं तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो अभी तक जो 5th Generation Fighter A Craft बनाएं गए हैं जैसे की आफ 22 Raptor और स्कोई 57 ऐसे एक क्राफ्ट में पैसिव स्टेल्थ का इस्तिमाल किया जाता है पैसिव स्टेल्थ का मतलब ये है कि उस एक क्राफ्ट को बनाने के लिए उसके डिजाइन को ही ऐसे बनाया जाता है कि उसके एक क्राफ्ट का रडार क्रॉस सेक्शन काफी कम हो उसमें कुछ ऐसी टेकनिक्स का इस्तिमाल किया जाता है जिससे उसे एक क्राफ्ट का डार्ट क्रॉसेक्शन कम करने की कोशिश की जाती है लेकिन ऐसी टेकनिक्स सिर्फ कुशी समय के लिए काम करते हैं और वो लंबे समय तक एक क्राफ्ट का डाव क्रॉस एक्षन कम नहीं कर सकते हैं ऐसी टेकनिक्स के उपर इसर्च नाइटी सिस्टी से ही शुरू हो गई थी लेकिन अभी तक कोई भी ऐसा कॉंक्रीट एविडेंस अवेलिबल नहीं है कि इन टेकनिक्स को प्रेक्टिकली यूज किया गया है और किसी वार जोन में इस्तिमाल किया गया है अभी राफेल फाइटर एक्राफ्ट में ही ऐसी निउस थी कि इस एक राफ्ट के स्पेक्ट्राईल एल्यक्टोनिक वारफिट सिस्टम में एक्टिर रडार कैंसलेशन का इस्तिमाल किया गया है जिससे वो अपने रडार को सेक्षन को कुछ समय के लिए बहुत कम कर सकता है और रडार से डिसपीर हो सकता है दोस्तो एक्टिव स्टेल्थ को बहुत सारी तरीकों से चीव किया जा सकता है ऐसी दो टेक्निक्स हैं जिसके इस्तिमाल से एक्टिव स्टेल्थ को चीव किया जा सकता है एक है प्लाज्मा स्टेल्थ और एक है एक्टि रडार कैंसलेशन Plasma Stealth में एक Craft में Ionized Gensis जाने की Plasma का इस्तिमाल किया जाता है Plasma Ionized Gensis होती है और जो RF Signals जो Radar से निकलते हैं वो Non-Ionizing होते हैं इस टेकनीक में ऐसी Research की गई थी कि Plasma जाने की Ionized Gensis का इस्तिमाल एक Craft के Radar Cross-section को कम करने के लिए कैसे किया जा सकता है इसमें ऐसी Research की गई थी कि Electromagnetic Radiation और Ionized Gensis कैसे Interact करते हैं जिसके इस्तिमाल के उपर बहुत सारी Research की गई थी ऐसी दावे किये गए थे कि अमेरिका का B2 Stealth Bomber भी ऐसी Technology का इस्तिमाल करता है और उनके बहुत सरे Spy Plains भी ऐसी Technology का इस्तिमाल करते रहे हैं इस टेकनीक में बहुत सारे Methods का इस्तिमाल के जाता है जिससे एक Craft के Around एक Plasma Gensis का एक Cloud तयार कर दिया जाता है या एक Layer तयार कर दी जाती है जो कि जान तो Radar Waves को Deflect कर सकता है या उनको Absorb कर सकता है जिससे वो Radar से बिलकु डिसपियर हो सकते हैं ऐसी जानकारी है कि रशिया की जिरकौन मिसाइल इसी Plasma Style Technology का इस्तिमाल करती है इस टेकनीक के बारे में ऐसा बताया गया है कि इस टेकनीक के इस्तिमाल में एक Craft के उन पार्ट को अडेंटिफाई किया जाता है जो कि एक Craft के Radar Cross Section में ज्यादा Contribute करते हैं जानकी उन पार्ट को अडेंटिफाई किया जाता है जो कि एक Craft के Radar Cross Section को ज्यादा बढ़ाते हैं और उसके बाद एक Craft के उपर Plasma Generation Devices का इस्तिमाल किया जाता है जो कि Plasma Cloud को जनरेट करते हैं इस सिस्टम का इस्तिमाल तब किया जाता है जब आप Radar से Disappear होना चाहें तब एक Craft ऐसे सिस्टम को Activate कर देगा जिससे एक Plasma Cloud Generate होगा जो कि RF Signals को अब्जॉर्ब कर लेगा और उसी वक्त एक Craft के Radar Cross Section को Zero कर देगा इस से एक Craft एक दम से ही Radar से बिलकुल Disappear हो जाएगा जो कि एक Craft को Combat के दुरान बढ़त दिलाने के लिए काफी है और वो अपना Mission ज़्यादा Effectiveness के साथ कर सकता है लेकिन इस Technology के साथ भी काफी Limitations हैं इस के बारे में ऐसी जानकारी है कि इस Technology के इस्तिमाल के लिए ज़्यादा Power की ज़रूरत है और जो Plasma Generation Devices हैं उनको शोटा बनाने में काफी Difficulty आती है यही कारण है कि ऐसी जानकारी है कि ऐसे Devices का इस्तिमाल काफी बड़े Bomber Aircraft में ही अभी तक किया गया है और कुछ Missiles में ही किया गया है इसके बाद आती है Active Radar Cancellation Technology इस Technology के बारे में ऐसा दावा है कि इस Technology का इस्तिमाल हमारे राफेल Aircraft में किया गया है उसका जो Spectra Electronic Warfare Suite है वो इस Technology का इस्तिमाल करता है ऐसा दावा किया गया है Active Cancellation एक Theoretical Military Jamming System है जिसमें उसकी तरफ आने वाली Radar Signal को सेंपल किया जाता है उसे Analyze किया जाता है और उसको बाद में Return किया जाता है लेकिन उसको थोड़ा सा Auto Face कर दिया जाता है जिससे वो Signal Cancel हो जाता है जाने की जो Radar Waves एक Craft की तरफ आएंगी उसको Analyze किया जाता है और उसके बाद ऐसी Waves को Transmit किया जाता है जो कि उस Wave को Match कर रही हो और वो Reflected Wave को Cancel कर देती है इससे Active Cancelation अचीव कर ली जाती है जिससे कुछ समय तक एक Craft के Radar Cross Section को बहुत कम किया जा सकता है इस टेकनीक के पीशे Basic Idea ये है कि ऐसी Waves को Produce किया जाए जो कि एक Radar Target की Scattering Echo को काफी Reduce कर दें जिससे वो Target Radar System में बिलकुल Invisible हो जाएं इस टेकनीक का इस्तिमाल Different Frequency Bands में किया जा सकता है और इसे Radar Wave Signal के Parameters के हिसाब से Adjust भी किया जा सकता है लेकिन जैसे जैसे Frequency Increase हो जाती है तब तब Active Cancellation काफी Difficult हो जाती है जिसके कारण ऐसा बताया गया है कि इस Technology को सबसे ज़्यादा अच्छी तरह Lower Frequency Radar Cross Section Reduction Applications में ही किया जा सकता है जहां पर Passive Style Techniques बहुत बुरा काम करती है अभी अगर हम ये बात करें कि हमारे देश के नए Fighter A Craft में इस टेकनीक का इस्तिमाल किया जाएगा या नहीं तो यहां पर आपको बता दें कि ऐसी अभी तक कोई भी Indication नहीं है कि हमारे किसी भी Fighter A Craft में ऐसी Technology का इस्तिमाल किया जाएगा ऐसा जरूर बताया गया है कि हमारे DRDO ने प्लाजमा स्टेल्थ की उपर बहुत लंबे समय से रिसर्च की है और वो शायद इस टेकनोलजी को लेकर काफी एडवांस स्टेजस पर हो लेकिन ऐसी कोई भी इंडिकेशन नहीं है कि हमारे किसी एक क्राफ्ट में इस टेकनीक का इस्तेमाल किया जाएगा एक्टी रडार कैंसलेशन टेकनीक के उपर शायद रिसर्च की जा रही हो लेकिन उसके बारे में भी कोई कंफरमेशन अवेलिबल नहीं है तो अभी तक ये कहना बिलकुल सही नहीं होगा कि हमारे एक क्राफ्ट में इस टेकनीक का इस्तेमाल किया जाएगा लेकिन ऐसा पॉसिबल जरूर है कि इन फ्यूचर हमारे एक क्राफ्ट ऐसी टेकनीक का इस्तेमाल करेंगे जिससे उनकी performance काफी increase होगी दोस्तो अगर हम Active Stealth Technology की application हमारे अभी के बनाए जा रहे Tejas Mark 1 या Mark 1 A Craft में करने की बात करें तो ये काफी मुश्किल होगा पहली बात जोदे है कि अगर हम Plasma Stealth की बात करें तो Plasma Stealth के लिए काफी ज़्यादा power की ज़रूरत होती है और हमारे Tejas Mark 1 A Craft में इतना powerful engine नहीं है कि वो इतनी power generate कर सके और इसके साथ ही अगर हम Active Stealth की बात करें तो उसके लिए भी नए सिस्टम इसमें लगाने होंगे और उसके लिए भी power requirement होगी और हमारा Tejas Mark 1 A Craft पहले से ही एक काफी चोटा A Craft है तो इसमें नए सिस्टम लगा पना काफी मुश्किल होगा तो इसलिए Active Stealth Technology की application हमारे AMCA Fighter Jet और Tejas Mark 2 A Craft और Twin Engine Deck Based Fighter A Craft जैसे A Craft की उपर ज्यादा सही रहेगी और इस टेकनोलजी के साथ हमारे Fighter A Craft को एक काफी unique और game changing capability मिल जाएगी तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना है अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जुरू लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जै हंद जै भारत